आज हम बात करेंगे एक ऐसी शख्सियत के बारे में जिसे अपने नाम के अलावा किसी चीज़ के इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है। हाल ही में उनका निधन हो गया। हाँ, हम बात कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस मोहन शांतानागौदर जी की। वो एक ऐसे जज हैं जिन्होंने ऐसे ऐसे लैंडमार्क जजमेंट दिए हैं कि अगर आप उन्हें उनके नाम से नहीं पहचानते तो आप उनके जजमेंट से ज़रूर पहचानते होंगे। Hello and welcome, this is me HARSHITA NISHAD and you are watching Legal Lifestyle. आज हम लोग बात करेंगे उनके जजमेंट्स के बारे में। जस्टिस मोहन जी ने एक जजमेंट दिया जिसमें उन्होंने बताया कि अगर बैंक में चोरी होती है या आग लग जाती है और अगर सामने वाली पार्टी ये क्लेम करती है कि और ये प्रूव करने में सक्षम रहती है कि ये जो चोरी हुई है, आग लगी है, ये सब बैंक की लापरवाही से हुई है, तो उस लॉकर में रखे हुए सामान की पूरी जिम्मेदारी, पूरा क्लेम बैंक वालों को पे करना पड़ेगा। आज से पहले होता ये था, मतलब इस जजमेंट से पहले ये होता था कि लॉकर में रखे हुए सामान की जिम्मेदारी बैंक नहीं लेती थी अगर ऐसी कोई घटना हो जाती थी। लेकिन अगर आप इस बात को प्रूव कर दें कि ये घटना उनकी लापरवाही से हुई है तो आपको आपके सामान की पूरी रकम मिलेगी। नेक्स्ट जजमेंट की ओर बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि जस्टिस मोहन इससे पहले हाई कोर्ट के, केरला हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस भी रहे हैं। उससे पहले वो कर्नाटक हाई कोर्ट में जज रहे। उसके बाद 2017 में सुप्रीम कोर्ट के जज बने और इनका नॉमिनेशन किया था justice ts thakur ने, जो एक टाइम पे सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस भी थे, और इनको अपॉइंट किया था pranab mukherjee जी ने। अब नेक्स्ट बात करते हैं एक और जजमेंट की। एक ऐसा जजमेंट जिसने सिविल नेचर के जितने भी सूट होते हैं उसमें रेवलेशन ला के रख दिया। देखिए, होता ये था कि अगर आपको सिविल सिविल मैटर में कोई केस करते हैं तो आपको एक कोर्ट फीस देनी पड़ती है। उस कोर्ट फीस को जब कोर्ट कहता था कि आप बाहर मीडिएशन सेंटर में जाके अपना केस सॉल्व कर लीजिए, मतलब मध्यस्थता के द्वारा अपना केस सॉल्व कर ले, तो पहले कोर्ट फीस वापस नहीं मिलती थी। लेकिन जब से ये जजमेंट आया उसके बाद लोगों को उनकी कोर्ट फीस वापस कर दी जाती थी अगर मध्यस्थता के द्वारा उनका मामला बाहर ही सॉल्व हो गया। कोर्ट को अगर उसमें अपना कोई मेहनत नहीं करनी पड़ी तो कोर्ट फीस नहीं लगती थी। और आप सोचेंगे कि थोड़ी सी तो कोर्ट फीस लगती है, उसमें क्या फ़र्क पड़ जाता है, लेकिन नहीं, जब बड़ी बड़ी प्रॉपर्टीज से रिलेटेड केस आता है तो उसकी कोर्ट फीस भी ज़्यादा होती है। इसीलिए लोग ज़्यादा से ज़्यादा केस करने से बचते थे। वो सोचते थे कि जितनी प्रॉपर्टी की वैल्यू उतनी हमें अगर फीस, कोर्ट फीस भी देना पड़ेगा, फिर पता नहीं कितना टाइम लगेगा, इसलिए वो इस तरीके के मामले से बचते थे। इनके द्वारा दिया गया एक ऐसा judgement Nandan biometrics versus Ambika Devi के केस में फर्स्ट टाइम फार्मर को एज अ कंज्यूमर ट्रीट किया गया। उन्होंने कहा कि अब से फार्मर्स को कंज्यूमर की तरह देखा जाएगा। तो अब इससे फार्मर्स को क्या फ़ायदा हो जाएगा? फ़ायदा ये होगा कि अगर फार्मर को अपनी खेती के लिए बीज, खाद या फिर कुछ भी जो उसकी खेती में यूज़ होता है वो चाहिए, तो अब उसे कंज्यूमर की तरह ट्रीट करा जाएगा। अब फ़ायदा ये है कि कंज्यूमर्स को ज़्यादा राइट्स मिलते हैं, उनको एक कंपनी, एक बिजनेस ओनर से ज़्यादा ही राइट्स मिलते हैं और कंज्यूमर्स की सुनवाई जल्दी हो जाती है क्योंकि district level, national level, state level हर जगह पे कंज्यूमर फार्म है और इसके डिसीजन बहुत जल्दी आते हैं। इससे कंज्यूमर्स को, इससे फार्मर्स को बहुत फ़ायदा होता है एज अ कंज्यूमर। इनके द्वारा दिए गए ऐसे ही रिमार्केबल बहुत सारे जजमेंट्स हैं। कैसी लगी ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आपको किसी भी लॉ से रिलेटेड कोई भी टॉपिक जानने की इच्छा हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। हमारा उद्देश्य इस चैनल के थ्रू है आपको और भारत की जनता को लीगली अवेयर करना। इस चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि रिसेंट लीगल अवेयरनेस से टॉप, रिलेटेड टॉपिक आपको इस चैनल में मिलते रहते हैं। Thank you for watching this video. Till the time, feel your feel and listen to your inner voice.